नमस्ते and welcome back. Clean organise साफ सुथरा घर सबको पसंद आता है, इसलिए क्लीनिंग डस्टिंग हमारे डेली रूटीन का एक मेजर पार्ट है। और ये क्लीनिंग का काम तब टीडियस हो जाता है जब हमारे पास सही Cleaning Tools या फिर सही क्लीनिंग प्रोडक्ट्स अवेलेबल नहीं होता है। मार्केट में different cleaning tools and cleaning solution available है, तो कंफ्यूज होना नेचुरल है। लेकिन आपको पता है, बहुत ही बेसिक क्लीनिंग प्रोडक्ट यूज करके आप डेली क्लीनिंग चोर्स कंप्लीट कर सकते हैं। And not only that, even deep cleaning के लिए भी ये बेसिक टूल्स एंड प्रोडक्ट से काफ़ी होता है और ज़्यादा मेहनत करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। तो चलिए आज इस वीडियो में देखते हैं कि कौन-कौन सा basic cleaning tools and products आपके क्लीनिंग कैडी में होना ही चाहिए। और सबसे अच्छी बात है कि ये सभी प्रोडक्ट्स लोकल मार्केट में बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में अवेलेबल है। वीडियो अगर अच्छा लगे तो इसे लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Now let's jump into today's video. As a cleaning tool, brush daily cleaning में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। किसी भी जगह का जल्दी और इजी क्लीनिंग के लिए आपके क्लीनिंग कैडी में कुछ ब्रशेस जरूर रखना चाहिए। सबसे बेसिक से स्टार्ट करते हैं। ओल्ड टूथब्रश एक बहुत ही इफेक्टिव क्लीनिंग ब्रश है। किसी भी चीज़ को सॉफ्टली क्लीन करने के लिए टूथब्रश की ज़रूरत होता है, चाहे वो आपका शूज़ हो या फिर शावर हेड। नेक्स्ट, एक मेटल ब्रश भी आपके क्लीनिंग कैडी में होना चाहिए। जमी हुई गंदगी, मिट्टी साफ करने के लिए इसे यूज़ किया जाता है। स्पेशली डीप क्लीनिंग के लिए हम मेटल ब्रश यूज़ करते हैं। आपकी गैस बर्नर के आसपास में जमी हुई गंदगी, गैस बर्नर, गैस स्टोव के नीचे डीप क्लीनिंग के लिए metal brush is an essential tool. Wall paint करने के लिए जो ब्रश यूज़ किया जाता है उसे भी हम डेलिकेट क्लीनिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं। अगर पेंट ब्रश नहीं है तो शू ब्रश भी सेम काम कर सकता है, क्योंकि शू ब्रश के ब्रिसल्स भी सॉफ्ट होता है। शू ब्रश या फिर paint brush carved artefact, furniture clean करने के लिए बहुत इफेक्टिव है। एसी फिल्टर भी पेंट ब्रश के हेल्प से इजीली क्लीन हो जाता है। वायर बास्केट्स भी इस तरीके से इजीली क्लीन किया जा सकता है। देखिए कितनी धूल निकली है। नेक्स्ट, एक स्मॉल क्लीनिंग ब्रश भी कैडी में होना चाहिए। Sink, wash basin area clean करने के लिए these are a must haves. इस ब्रश के हेल्प से वॉश बेसिन के हार्ड टू क्लीन एरियाज भी इजीली साफ हो जाता है। दिन भर में सबसे ज्यादा यूज होता है वॉश बेसिन और सबसे जल्दी गंदा भी हो जाता है। तो बेसिन एरिया क्लीन रखने के लिए इस तरह का एक ब्रश तो होना ही चाहिए। ये लोकल मार्केट में ट्वेंटी टू थर्टी रुपीज में आपको मिल जाएगा। और एक सिंक क्लीनिंग ब्रश के ऑप्शन भी शेयर करती हूँ। इस तरह की ब्रश के आगे एक Steel Wool लगा रहता है। Steel Wool हाथ से यूज करने से हाथ छिल जाता है, लेकिन इसके साथ एक हैंडल है तो हाथों को कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा। ये Steel Wool आप चेंज भी कर सकते हैं।
आप इससे बर्तन भी क्लीन कर सकते हैं और स्टील के सिंक भी क्लीन कर सकते हैं। ये इफेक्टिव तो है लेकिन टोटली ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसे यूज़ कर सकते हैं। Next, brush and dust pan के एक सेट आपके पास होना ही चाहिए। ये एक दूसरे के साथ अटैच्ड होकर रहते हैं तो किसी भी तरह के स्पॉट क्लीनिंग के लिए आप इसे यूज़ कर सकते हैं। स्कर्टिंग एंड कारपेट क्लीन करने के लिए भी इस तरह के ब्रश यूज़ किया जा सकता है। लोकल मार्केट में इजीली अवेलेबल है और प्राइस भी ज़्यादा नहीं है। मैं तो हंड्रेड रुपीज़ में लेके आई थी। बच्चे घर में है तो स्पॉट क्लीनिंग तो करना ही पड़ता है और ये ब्रश एंड डस्ट पैन की सेट आपका काम आसान कर देता है। Last but not the least, ये Bathroom Cleaning Brush, इसके बारे में मैंने कई बार बात कर चुकी हूँ। I love this brush. इसका हैंडल एडजस्टेबल है तो क्लीनिंग के टाइम आपको बेंड नहीं होना पड़ेगा। ब्रश पोर्शन अलग हो जाता है तो बाथरूम्स के वॉल भी आप इसके हेल्प से क्लीन कर पाएंगे। मैं इसे ऑलमोस्ट दो साल से यूज़ कर रही हूँ और ये अभी तक सही कंडीशन में है। डेली बाथरूम क्लीनिंग के लिए आपके पास ये ब्रश होना ही चाहिए। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वैक्यूम क्लीनर के बिना हमारी Cleaning Tools की लिस्ट अधूरी है। Vacuum cleaner is a great companion for household chores और एक कॉर्डलेस वैक्यूम क्लीनर क्लीनिंग के काम और भी आसान बना देता है। मुझे ना एक गुड क्वालिटी के कॉर्डलेस वैक्यूम क्लीनर की तलाश थी ताकि डेली क्लीनिंग आसान हो जाए, तो मैंने अमेजन से ये AGARO के cordless stick vacuum cleaner order की थी and it has met my expectations. मुझे पता है आप लोग इसके बारे में बहुत सारे क्वेश्चंस पूछेंगे, तो चलिए इसका कुछ फीचर्स जल्दी जल्दी देख लेते हैं। AGARO Supreme Cordless Stick Vacuum Cleaner 400 watt powerful brushless DC motor के साथ आता है जो कि 25 केपीए तक सक्शन पावर प्रोड्यूस करता है। इसमें 3 adjustable low, medium and high suction mode है जो कि 30 मिनट तक पावरफुल सक्शन प्रोवाइड कर सकता है। इसे आप handheld and stick vacuum cleaner दोनों तरीके से यूज कर सकते हैं। इसे ऑपरेट करना बहुत आसान है। ये वैक्यूम क्लीनर रिचार्जेबल 2000 mAh बैटरी के साथ आता है और 5 घंटे में फुल्ली चार्ज हो जाता है। इसे रिचार्ज करना बहुत आसान है, जस्ट लाइक आपका mobile phone and other gadgets. ये motorise multifloor rolling brush carpet and floor दोनों जगह से ही धूल, मिट्टी, पेट हेयर, फूड क्रम्स क्लीन कर सकता है। इसका फ्लेक्सिबल है, 270 डिग्री मूव कर सकता है, तो ये इजीली फर्नीचर या फिर डाइनिंग टेबल के नीचे क्लीन कर सकता है। ये मैट्रेस ब्रश मैट्रेस के अलावा fabric sofa, cushion and curtain clean कर सकता है। Crevice nozzle hard to reach corner and spaces clean करने में हेल्प करता है। Two in one bristle brush के हेल्प से hard and delicate surface clean किया जा सकता है। वैक्यूम क्लीनर हैंग करने के लिए wall bracket and screw provide किया गया है। आपको इसमें 1 ईयर की वारंटी भी मिल जाता है। 0.5 litre bagless dust collecting bin clean करना बहुत ही आसान है। नीचे इस बटन को पुश करने से बिन डिटैच हो जाता है और ऊपर और एक पुश बटन है जिसे पुश करने से डस्ट कलेक्टिंग बिन के जो लीड है वो ओपन हो जाता है और आप डायरेक्टली इसे डस्टबिन में खाली कर सकते हैं। फिल्टर को कभी भी वेट ना करें, बाकी के डस्ट कलेक्टिंग बिन आप पानी से वॉश कर सकते हैं। तो एवरीडे क्लीनिंग के लिए मैं तो ये वैक्यूम क्लीनर आपको ज़रूर रिकमेंड करूंगी। परचेस लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वेट क्लीनिंग एंड डस्टिंग के लिए हम डिफरेंट क्लीनिंग क्लोथ्स यूज़ करते हैं। एज अ क्लीनिंग क्लोथ्स मैं सॉफ्ट कॉटन क्लोथ्स या फिर टी शर्ट यूज़ करना ही प्रेफर करती हूँ, लेकिन फिर भी कुछ स्पेसिफिक क्लीनिंग क्लोथ्स भी हमें प्रॉपर क्लीनिंग के लिए ज़रूरत होता है। इसमें से सबसे पहले हम माइक्रोफाइबर क्लोथ्स के बारे में बात करेंगे। डेली क्लीनिंग, डीप क्लीनिंग के लिए आपके पास कुछ माइक्रोफाइबर क्लोथ्स होना ही चाहिए। इस तरह के क्लीनिंग क्लोथ्स डस्ट को मैग्नेट की तरह अट्रैक्ट करता है और लिंट भी नहीं छोड़ते, इसलिए किसी भी ग्रीजी एरिया क्लीन करने के लिए, डेली डस्टिंग के लिए, फर्नीचर वगैरह जल्दी क्लीन करने के लिए हमें माइक्रोफाइबर क्लोथ्स की ज़रूरत होती है। Here is a bonus tip, microfibre cloth use करने से पहले उसे थोड़ा सा डंप कर लेने से क्लीनिंग और भी आसान और बेहतर हो जाता है। किचन में काम करने के लिए अलग-अलग किचन नैपकिन की ज़रूरत तो होता ही है। मेरे पास भी कुछ है, इसमें से कुछ मैंने परचेस किया है और कुछ पुराना कपड़े यूज़ किया है। सभी किचन नैपकिन मैंने फाइल सिस्टम में ऑर्गेनाइज करके रखा है ताकि एक्सेस करना आसान हो जाए। क्लीनिंग क्लोथ्स में मैं कुछ बहुत पुराने फटे हुए कपड़े भी रखती हूँ। किसी भी ग्रीजी एरिया या फिर जमी हुई गंदगी डीप क्लीनिंग के लिए मैं उसे यूज़ करती हूँ और क्लीनिंग के बाद उसे फेंक देती हूँ। अच्छे क्लीनिंग क्लॉथ यूज़ करूँगी तो डीप क्लीनिंग के बाद मुझे उसे भी साफ करना पड़ेगा, लेकिन पुराने कपड़े यूज़ करूँगी तो उसे मैं इजीली फेंक सकती हूँ। तो इस तरीके से थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा मेहनत मैं बचा लेती हूँ। क्लीनिंग करने में कुछ स्पॉन्ज वाइप्स होना ही चाहिए। इसका एब्जॉर्प्शन पावर काफ़ी स्ट्रॉन्ग होता है, तो किसी भी तरह के स्पिलेज क्लीन करने के लिए आप इसे यूज़ कर सकते हैं। बाथरूम फिटिंग्स को रोज एक क्विक वाइप्स देने के लिए मैं ये स्पॉन्ज वाइप्स यूज़ करती हूँ। Sink and wash basin area clean करने के बाद अगर आप इस स्पॉन्ज वाइप से उसे एक बार वाइप कर देंगे तो वो बहुत जल्द सूख भी जाता है और नीट और क्लीन दिखता है। किचन को बिना मेहनत करे साफ सुथरा रखने के लिए वेट वाइप्स ज़रूर यूज़ किया करें। स्विच बोर्ड मिनटों में क्लीन करने के लिए, किचन कंटेनर्स को एक क्विक वाइप्स देने के लिए वेट वाइप्स बहुत यूज़फुल होता है। कैडी में दो स्क्रबर रखना ना भूले। जो सफाई ब्रश और माइक्रोफाइबर क्लोथ्स नहीं कर पाता, ये स्क्रबर वो क्लीनिंग इजीली कर देता है। घर का hard to reach areas effortlessly clean करने के लिए इस तरह के एक्सपेंडेबल डस्टर आपके पास होना ही चाहिए।
ये स्लिम डस्टर किसी भी नैरो स्पेस या फिर फर्नीचर के पीछे क्लीन करने में हेल्प करता है। ये एक्सपेंडेबल भी है तो आप जाले भी साफ कर सकते हैं। ये डस्टर थोड़ा सा कॉस्ट इफेक्टिव है। ये माइक्रोफाइबर डस्टर से आप फोटो फ्रेम सोप भी साफ कर सकते हैं। ये इजीली बेंड भी हो जाता है, तो एसी, लॉफ्ट, फर्नीचर के ऊपर क्लीन करना भी बहुत आसान है। बार बार स्टूल पर चढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगा। माइक्रोफाइबर डस्टर थोड़ा सा कॉस्टली होता है। आप मेरे पहले का वीडियोस में भी ये डस्टर देख चुके हैं, तो ज़्यादा डिटेल्स में नहीं जा रही हूँ। ये दोनों डस्टर ऑप्शनल है, इसमें से एक आपके पास रहने से ही काम चल जाता है, लेकिन दोनों में से मैं माइक्रोफाइबर डस्टर को ही रिकमेंड करूँगी। हमेशा इफेक्टिव क्लीनिंग सोल्यूशन यूज़ करें। डेली क्लीनिंग के लिए DIY solution use कर सकते हैं, लेकिन डीप क्लीनिंग के लिए स्ट्रॉन्ग क्लीनर यूज़ किया करें। डेली क्लीनिंग के लिए मैं एक DIY all purpose cleaner ready कर लेती हूँ और ये क्लीनर के हेल्प से ही मैं अपना घर क्लीन रखती हूँ, चाहे वो काउंटर टॉप क्लीन करना हो या फिर dining table, wash basin area disinfect करना हो या फिर मेरा अप्लायंसेस। डीप क्लीन करने के लिए मैं हमेशा लाइजॉल या फिर मिस्टर मसल के किचन क्लीनिंग सोल्यूशन यूज़ करती हूँ। किसी भी ग्रीजी डस्ट क्लीन करने के लिए इस तरह के स्ट्रॉन्ग किचन क्लीनर और Microfiber Cloth के कॉम्बिनेशन अनबीटेबल होते हैं। इस तरह की बहुत ही गंदी चीज़ें क्लीन करने के लिए मैं डीप कलर के ओल्ड सॉक्स यूज़ करती हूँ। ओल्ड सॉक्स माइक्रोफाइबर क्लोथ्स जैसा ही काम करता है, लेकिन डीप कलर होने के कारण उसे साफ करने के लिए मुझे ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती है। बाथरूम क्लीन करने के लिए मार्बो केयर और हार्पिक काफ़ी है। अगर मार्बो केयर अवेलेबल नहीं है तो रॉफ यूज़ कर सकते हैं। कॉकरोच फ्री किचन के लिए महीने में एक बार आपको हीट स्प्रे करना ही पड़ेगा। मिरर क्लीन करने के लिए मैं हमेशा कॉलिन ही यूज़ करती हूँ। लास्ट में ये एडिशनल तीन चीज़ों के बारे में बात करना ही पड़ेगा। आपके क्लीनिंग कैबिनेट में डब्ल्यू डी फोर्टी होना ही चाहिए और इससे आप क्या-क्या क्लीन कर सकते हैं वो जानने के लिए आपको ये वीडियो देखना ही पड़ेगा। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और ये है पीताम्बरी, इसके बारे में तो मुझे आप लोगों से ही पता चला। स्टील, आयरन, तांबा, ब्रश, किसी भी मटेरियल के बर्तन आप पीताम्बरी यूज़ करके क्लीन कर सकते हैं। बर्तन नया जैसा हो जाता है। और बेकिंग पाउडर जैसा नेचुरल क्लीनर तो घर में होना ही चाहिए। अभी चलिए देखते हैं कि मेरी डेली क्लीनिंग कैडी में मैं क्या-क्या रखती हूँ। All purpose cleaner, sink cleaning brush, paint brush, toothbrush, microfibre cloth, एक पुराना सॉक्स, स्क्रबर, स्पॉन्ज वाइप्स और एक हैंड ग्लव्स। मेरी डेली क्लीनिंग के लिए ये सब काफ़ी है।
तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अगर हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मैं अमृता आपसे मिलूंगी और एक नए वीडियो के साथ next Sunday. Until then take care, lots of love from Happy Homemaking. Bye bye.